कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% एलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वो आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा।
सो, GOLD के ऊपर मैंने आप लोगों को बाय का सजेशन दिया था 53,800 के आसपास, और उसी टाइम मैंने आपको बताया था कि GOLD के अंदर लाइफ टाइम हाई लगेगा, GOLD के अंदर लाइफ टाइम हाई लगेगा, ऐसा क्लियरली बताया था। 12% GOLD के अंदर within a very short period of time, दिसंबर महीने से अब मार्च महीने के अंदर 12% रेयरली देखने को मिलता है GOLD के अंदर। सो, GOLD का भी चार्ट का मैं स्ट्रक्चर देख रहा हूँ यहाँ पर, बहुत ही बुलिश सॉलिड चार्ट का स्ट्रक्चर है, बहुत बुलिश है। शॉर्ट करने की गलती तो करनी ही नहीं चाहिए, ऐसा क्लियरली यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बट यस, यहाँ पर जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, मेरे हिसाब से GOLD के अंदर इतना अभी रिसेंटली ही बढ़ गया है। रिसेंटली ही आप लोग देखो तो कितना परसेंट GOLD बढ़ गया है, ऑलमोस्ट 10% बढ़ गया था within a 7 trading sessions only. So वहाँ से अभी थोड़ा डाउनफॉल हमें देखने को मिल रहा है। बट मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि नया फ्रेश लॉन्ग पोजीशन में यहाँ पर आपको बनाने की एडवाइस नहीं दूंगा। बट किसी ने GOLD में बाइंग किया हुआ है, ऑलरेडी पोजीशन बना के रखा हुआ है, तो आपको ट्रेल स्टॉप लॉस का सहारा लेना चाहिए। 57,000 is your trail stop loss. जब तक 57,000 के ऊपर GOLD ट्रेड हो रहा है ना, बने रहिए, ट्रेडिंग करते रहिए, छोटा मोटा ट्रेडिंग करते रहिए। बट व्यू बेरिश तभी होगा जब 57,000 के नीचे सस्टेन करना चालू करेगा।
अभी जिस तरह से 60,000 के आसपास थोड़ा सेलिंग बना हुआ है, सेलिंग के स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, तो थोड़ा बहुत टाइम पास होगा यहाँ पर, बट टाइम पास होने के बाद वापस से GOLD ऊपर जाएगा, ऐसा मेरा एक्सपेक्टेशन है। सो, नया फ्रेश लॉन्ग पोजीशन में अब यहाँ पर बनाने की एडवाइस नहीं दूंगा, बल्कि मैं आपको ऐसा सजेशंस दूंगा कि GOLD के अंदर बने रहिए। 57,000 का ट्रेल स्टॉप लॉस लगा लीजिए और GOLD में अपना पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन है वो कैरी कीजिए। शॉर्ट पोजीशन अभी बनाने का कोई मतलब नहीं है। शॉर्ट पोजीशन बनाने का तभी आपको सोचना चाहिए जब GOLD 57,000 के नीचे सस्टेन करना चालू करता है, उसके बाद ही, उससे पहले नहीं। तो जिस तरह से बताया है उसी तरह से आप लोग काम कीजिएगा, ज़रूर से आपको बेनिफिट होगा।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज़ कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।